दोस्तों, बिग बॉस 18 की शुरुआत हो चुकी है। शुरुआत से ही शो ने काफ़ी टीआरपी कमाई है। शो में टीवी के और सोशल मीडिया के काफ़ी फेमस नाम शामिल किए गए हैं। लोगों में ये गलत फहमी है कि बिग बॉस पर एपिसोड कंटेस्टेंट्स को लाखों रुपए देता है, क्योंकि हाल ही में शिवानी कुमारी ने अपने ब्लॉग में भी ये दिखाया कि उन्हें बिग बॉस में 32 दिन में 2,20,000 रुपये ही मिले थे। जी हाँ, यही सच है। अब आप लोग सोच रहे होंगे तो फिर एक्टर और इन्फ्लुएंसर यहाँ क्यों आते हैं? दरअसल वो लोग अपना नाम कमाने आते हैं, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला रियलिटी शो है और यहाँ पर सबको बराबर पैसा नहीं मिलता है, किसी को कम तो किसी को ज़्यादा मिलता है। इस वीडियो में हम बिग बॉस सीजन 18 के कंटेस्टेंट्स की Per Day Salary जानने वाले हैं, इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए वीडियो करते हैं स्टार्ट। चुम दारंग। चुम पेशे से एक मॉडल और एक्ट्रेस हैं। वो गंगूबाई काठियावाड़ी और बधाई दो मूवी में उनके रोल के लिए जानी जाती हैं। बात करें उनकी बिग बॉस में पर एपिसोड सैलरी की तो उन्हें मेकर्स 8,000 यानी 8,000 रुपये Per Day Salary दे रहे हैं। शिल्पा शिरोडकर। शिल्पा किसी ज़माने में फेमस बॉलीवुड एक्ट्रेस रही थीं। उन्होंने साल 1989 में बॉलीवुड डेब्यू किया, जिस वक्त वो केवल 16 साल की थीं। काफ़ी प्रसिद्धि पाने के बाद वो एक वक्त पर गुमनाम हो गईं, लेकिन अब वो बिग बॉस का हिस्सा हैं। उन्हें बिग बॉस के घर में पर डे 10,000 यानी 10,000 रुपये दिए जा रहे हैं। शहजादा धामी। शहजादा पेशे से एक एक्टर और मॉडल हैं। वो खासकर उनके टीवी शो ये जादू है जिनका, शुभ शगुन और ये रिश्ता क्या कहलाता है के लिए जाने जाते हैं। शहजादा को बिग बॉस में पर डे 15,000 यानी 15,000 रुपये दिए जा रहे हैं। आफरीन खान। आफरीन पेशेवर मोटिवेटर और लाइफ कोच हैं। वो एक्टर ऋतिक रोशन के क्लोज फ्रेंड के तौर पर भी जाने जाते हैं। बिग बॉस के घर में आफरीन को पर डे 14,000 यानी 14,000 रुपये दिए जा रहे हैं। श्रुतिका अर्जुन राज। श्रुतिका एक मॉडल और साउथ इंडियन एक्ट्रेस हैं। उन्होंने बिग बॉस प्रीमियर पर ही बताया था कि उन्होंने जितनी भी फिल्में की सभी फ्लॉप रही हैं। बात करें बिग बॉस में उनकी Per Day Salary की तो उन्हें मेकर्स पर डे 10,000 यानी 10,000 रुपये सैलरी दे रहे हैं। हेमा शर्मा। हेमा शर्मा एक फेमस सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं, जिन्हें वायरल भाभी के नाम से भी जाना जाता है। सोशल मीडिया पर वो रातों रात फेमस हो गई थीं। बात करें बिग बॉस के घर में उनकी Per Day Salary की तो मेकर्स उन्हें 8,000 यानी 8,000 रुपये सैलरी दे रहे हैं। तेजिंदर बग्गा। तेजिंदर एक पॉलिटिशियन हैं। वो उनकी पॉलिटिकल कंट्रोवर्सीज के लिए सोशल मीडिया पर भी काफ़ी फेमस हैं। इसी फेम की वजह से उन्हें बिग बॉस में आने का मौका मिला। उन्हें बिग बॉस में पर डे 14,000 यानी 14,000 रुपये दिए जा रहे हैं। सारा आफरीन खान। सारा पेशे से एक एक्ट्रेस और टेलीविज़न होस्ट हैं। वो बिग बॉस में अपने हस्बैंड आफरीन खान के साथ आई हैं। बात करें उनकी Per Day Salary की तो उन्हें मेकर्स पर डे 10,000 यानी 10,000 रुपये दे रहे हैं।
नायरा बनर्जी। नायरा भी उनके टीवी शोज़ के लिए जानी जाती हैं। साथ ही वो स्टंट बेस्ड रियलिटी शो खतरों के खिलाड़ी सीजन 13 का भी हिस्सा रहीं। बात करें बिग बॉस में उनकी Per Day Salary की तो उन्हें 12,000 यानी 12,000 रुपये दिए जा रहे हैं। दोस्तों, अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस कर लें। हम ऐसी ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाते रहते हैं। गुणरतन सदावते। गुणरतन एक पेशेवर एडवोकेट हैं। वो अक्सर विवादों में भी रहा करते हैं। एक बार उनकी गोवा और महाराष्ट्र बार काउंसिल से विवाद हो गया, जिसके चलते उनका 2 साल के लिए लाइसेंस भी कैंसिल हो चुका है। बात करें बिग बॉस में उनकी Per Day Salary की तो उन्हें बिग बॉस में 16,000 यानी 16,000 रुपये दिए जा रहे हैं। मुस्कान बामने। मुस्कान टीवी की एक फेमस एक्ट्रेस हैं। वो टीवी के सबसे ज़्यादा टीआरपी पाने वाले शो अनुपमा का भी हिस्सा रहीं, जहां उन्होंने पाखी का किरदार निभाया। साथ ही वो श्रद्धा कपूर के साथ हसीना पारकर मूवी में उमायरा के रोल के लिए भी जानी जाती हैं। बात करें उनकी बिग बॉस में Per Day Salary की तो उन्हें बिग बॉस में पर डे 16,000 यानी 16,000 रुपये दिए जा रहे हैं। ईशा सिंह। ईशा पेशे से एक मॉडल और टीवी एक्ट्रेस हैं। वो खासकर उनके शोज इश्क सुभान अल्लाह, सिर्फ तुम और बेकाबू इनके लिए जानी जाती हैं। बिग बॉस में उन्हें मेकर्स पर डे 18,000 यानी 18,000 रुपये सैलरी दे रहे हैं। एलिस कौशिक। एलिस टीवी की पसंदीदा बहुओं में से एक हैं। वो सबसे ज़्यादा पांड्या स्टोर टीवी शो के लिए जानी जाती हैं, जिसमें उन्होंने रावी पांड्या का किरदार निभाया था। बात करें उनकी बिग बॉस में Per Day Salary की तो उन्हें 20,000 यानी 20,000 रुपये दिए जा रहे हैं। rajatdalal. rajatdalal एक पावर लिफ्टर और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। उन्होंने देश के लिए कई मेडल जीते, पर तब उन्हें बड़ी पहचान नहीं मिली। पर फिर जब सोशल मीडिया पर उनकी कंट्रोवर्सीज हुई, वहां से वो काफ़ी पॉपुलर हो गए और बिग बॉस तक आ पहुंचे। उन्हें Bigg Boss makers per day 20,000 यानी 20,000 रुपये सैलरी दे रहे हैं। अविनाश मिश्रा। अविनाश टीवी इंडस्ट्री का एक फेमस नाम है। वो टीवी पर कई शोज का हिस्सा रह चुके हैं और कईयों में उन्होंने लीड रोल प्ले किए। अविनाश को बिग बॉस में 24,000 यानी 24,000 रुपये Per Day Salary दी जा रही है। करणवीर मेहरा। करणवीर लगभग पिछले 20 सालों से टीवी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं। उन्होंने ढेर सारे टीवी शोज किए और हाल ही में वो स्टंट बेस्ड शो खतरों के खिलाड़ी के भी विनर बने। बात करें बिग बॉस में करणवीर को पर डे मिलने वाली सैलरी की तो उन्हें भी 20,000 यानी 20,000 रुपये Per Day Salary दी जा रही है। चाहत पांडे। चाहत पेशे से एक जानी मानी एक्ट्रेस हैं और हाल ही में उन्होंने पॉलिटिक्स भी ज्वाइन की। उन्हें खासकर नथ और हमारी बहू सिल्क शोज के लिए जाना जाता है और उन्हें उनके विवादों से भी काफ़ी चर्चाएं मिली हैं। एक साल पहले वो आम आदमी पार्टी की तरफ से इलेक्शन भी लड़ चुकी हैं। फिलहाल चाहत बिग बॉस के घर में हैं, जहां उन्हें Per Day Salary 25,000 यानी 25,000 रुपये दी जा रही है। विवियन डिसेना।
विवियन एक जाने माने एक्टर हैं, उन्हें टीवी से जुड़ा हर व्यक्ति जानता है। उनके पीछे बिग बॉस के मेकर्स लंबे समय से लगे हुए थे और इस बार वो घर का हिस्सा बनने के लिए राजी हुए। विवियन इस शो में Per Day 30,000 यानी 30,000 रुपये चार्ज कर रहे हैं। तो दोस्तों ये थी bigbossseason18 के कंटेस्टेंट्स की Per Day Salary. उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो एंड तक देखा है तो वीडियो पर अपना रिस्पॉन्स लाइक, शेयर और कमेंट करके जरूर दें। आपकी हर कमेंट हमारे लिए बहुत वैल्यू रखती है। वीडियो एंड तक देखने के लिए thanks. हमारी हर अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस कर लें। हम ऐसी ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाते रहते हैं।